साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें FLAME MEDIA और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले एक्सक्लूसिव खबरें।
तो आकांक्षा मामले में आज दो बड़े अपडेट सामने आ रहे हैं और दोनों ही अपडेट आकांक्षा को लेकर साफ साफ साजिश की तरफ इशारा कर रहे हैं। तो इस वक्त सारनाथ से लेकर वाराणसी तक और वाराणसी से लेकर इलाहाबाद तक कोहराम मचा हुआ है। आकांक्षा को दस दिन से ज्यादा हो गए मगर आरोपी अब भी फरार है और अब समर सिंह पहली बार सामने आया है। जी हां, आकांक्षा केस का मुख्य आरोपी पहली बार सामने आया है। तो वहीं जिनके साथ आकांक्षा ने आखिरी बार पार्टी की थी उन दोनों शख्स को लेकर भी बड़ा खुलासा हुआ है। पार्टी के बाद से अगली सुबह से दोनों गायब हैं और हैरानी की बात यह है कि दोनों ने आकांक्षा के लिए पार्टी थ्रो की थी, ग्यारह हजार रुपए में टेबल बुक की थी, मगर आकांक्षा को खाने का एक निवाला तक नहीं खाने दिया। आखिर क्यों आकांक्षा ने खाना नहीं खाया, शराब नहीं पी और आकांक्षा के पेट में जो केमिकल मिला उसमें भी दोनों के हाथ होने की खबरें आ रही हैं। तो आपको दोनों ही खबर विस्तार से बताते हैं। आप भी वीडियो को शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तो आकांक्षा दुबे मामले में पहली बड़ी अपडेट ये है कि समर सिंह को सामने आना ही पड़ा है। दस दिन से फरार समर सिंह को बाहर आना ही पड़ा है। जहां एक तरफ पुलिस समर सिंह और उसके भाई संजय सिंह की तलाश में जुटी है, वहीं इसी बीच अब खबर आ रही है कि आकांक्षा दुबे केस में मुख्य आरोपी माने जा रहे समर सिंह ने कोर्ट में अपने बचाव के लिए याचिका डाली है। जी हां, भोजपुरी सिंगर समर सिंह और उनके भाई संजय सिंह ने अपने बचाव के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। खबर है कि आकांक्षा दुबे केस के मद्देनजर समर सिंह ने इलाहाबाद कोर्ट में अपने ऊपर लगी एफ I R को रद्द करने के लिए याचिका डाली है। चार अप्रैल को समर सिंह ने कोर्ट में अपनी ये दलील रखी है और खुद को बेकसूर बताया है और आकांक्षा की मां मधु दुबे की एफ I R को निरस्त करने की मांग कोर्ट से की है। समर सिंह ने अपनी याचिका में लिखा है कि आकांक्षा दुबे की मौत में उनका कोई हाथ नहीं है। याचिका के मुताबिक समर सिंह ने बताया कि मुझ पर लगे आरोप बेबुनियाद है, मेरा करियर खत्म करने के लिए मुझ पर ये तमाम आरोप लगाए जा रहे हैं। इस एफ I R की वजह से मुझे मेंटली और फाइनेंशियली बहुत नुकसान उठाना पड़ रहा है, इसीलिए मुझे आरोप मुक्त किया जाए। यहाँ आपको बता दें कि इंडियन पैनल कोड के आर्टिकल चार सौ बयासी के अधीन समर सिंह और उसके भाई संजय सिंह ने ये याचिका डाली है और इसमें एफ I R के साथ ही पुलिस के द्वारा जारी किए गए लुकआउट नोटिस को भी रद्द करने की मांग की है। हालांकि इलाहाबाद कोर्ट में अभी याचिका डाली गई है, कोर्ट क्या फैसला लेती है इसके लिए इंतजार करना होगा। यहाँ आपको बता दें दोनों आरोपी भाई आकांक्षा दुबे की मौत के बाद से फरार हैं। पुलिस ने दोनों के खिलाफ लुकआउट नोटिस भी जारी कर रखा है। अब देखना होगा कि कोर्ट समर सिंह की इस याचिका पर क्या फैसला सुनाता है। वहीं इधर दूसरी बड़ी अपडेट की बात करें तो वो आ रही है उस पार्टी को लेकर जहां आकांक्षा आखिरी बार गई थी। दरअसल सामने आया है कि आकांक्षा दुबे जिनके बुलावे पर, जिनके इनविटेशन पर क्लब में गई थी, उनका नाम अरुण और श्रद्धा है। क्लब में अरुण और श्रद्धा ने ही आकांक्षा के लिए टेबल बुक की थी और क्लब के रिकॉर्ड के मुताबिक दोनों ने इस टेबल के लिए ग्यारह हजार रूपए पे किए थे। अरुण और श्रद्धा क्लब में पहले ही पहुंच गए थे और आठ साढ़े आठ बजे के बाद आकांक्षा दुबे वहां पहुंची थी। इसके बाद तीनों ने एक साथ क्लब में एंट्री की थी। अब क्लब के स्टाफ के बयान की माने तो अरुण और श्रद्धा ने क्लब की सबसे महंगी सीट बुक की थी, जिसमें महंगी से महंगी बियर भी इंक्लूड थी और हर तरीके का खाना अवेलेबल था। तीनों यहां पर पाँच से छह घंटे रुके थे, डांस कर रहे थे, बातें कर रहे थे, मगर खाने के लिए कुछ भी मंगाया ही नहीं। पाँच से छह घंटे में इस तीनों ने सिर्फ पानी पिया और कुछ खाया पिया नहीं। क्लब के स्टाफ की माने तो पहले तो सब नॉर्मल लग रहा था, मगर धीरे धीरे सिर्फ आकांक्षा मैडम ही डांस कर रही थी और दोनों सिर्फ खड़े थे और दोनों के बीच कुछ इशारों में बातें हो रही थी। सूत्रों की माने तो क्लब के स्टाफ ने बताया कि आकांक्षा मैडम अगर कुछ वेटर से लेना भी चाह रही थी तो उन्हें लेने नहीं दिया जा रहा था, बस उनको एक बार पानी पिलाया गया। इसके बाद आकांक्षा मैडम डांस पे डांस किए जा रही थी, झूम रही थी। सूत्रों की माने तो क्लब के स्टाफ ने कहा कि अजीब तो हमें भी लग रहा था कि इतनी बड़ी स्टार ऐसे अकेले क्यों नाच रही है, मगर हमें बोलने की या कुछ भी पूछने की इजाजत नहीं थी। अब क्लब के स्टाफ ने ये बयान नाम और पहचान ना बताने की शर्त पर दिया है और ये बयान वाराणसी के एक चैनल को दिया है और उसी के आधार पर ये सारी बातें सामने आ रही है। चैनल का दावा है कि आकांक्षा दुबे की मौत के बाद से ही अरुण और श्रद्धा नाम के दोनों ही व्यक्ति फरार हैं, गायब हैं। अब बात है तो हैरानी की कि ग्यारह हजार रुपए में टेबल बुक करने के बाद भी तीनों ने कुछ नहीं खाया और आकांक्षा अगर खाना भी चाह रही थी तो उसे खाने नहीं दिया गया। तभी तो आकांक्षा के पेट में ना खाना था, न शराब और ना ही किसी तरीके का लिक्विड, वो बस ब्राउन कलर का केमिकल उनके पेट में मिला है। तो क्या आकांक्षा को पानी के नाम पर कोई केमिकल पिलाया गया था? इस बात की जांच पुलिस को करनी चाहिए और इसके पीछे किसका हाथ है इसकी भी जांच होनी चाहिए। तो आपको इन दोनों ही मामलों पर क्या कहना है? क्यों समर सिंह खुद के बचाव में उतर आया है? इतना उतावला क्यों हो रहा है? अगर कुछ किया ही नहीं है तो भाग क्यों रहा है, छिप क्यों रहा है? और अरुण और श्रद्धा से भी क्या पुलिस को पूछताछ करने की जरूरत है? आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और वीडियो को भी शेयर करें। तो आकांक्षा दुबे को इस दुनिया से अलविदा कहे दस दिन हो चुके हैं, मगर ना तो आरोपी पकड़ में आ रहे हैं और ना ही डॉक्टर्स की बनाई पी एम रिपोर्ट पूरी है। पुलिस की कार्य प्रणाली तो पहले दिन से ही संदेह के घेरे में थी, मगर अब डॉक्टर्स और उनकी बनाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी पूरी तरह शक के घेरे में आ गई है। दरअसल भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे की पी एम रिपोर्ट सामने आने के बाद परिजन और वकील ने गंभीर सवाल खड़े किए हैं। वकील का दावा है कि आकांक्षा दुबे के पेट में खाना पाया ही नहीं गया, ना ही किसी तरह का कोई लिक्विड मिला है, शराब ना तो ब्रीदिंग में पाई गई है और ना ही स्टमक में पाई गई है। सिर्फ बीस एम एल का कोई भूरे रंग का लिक्विड टाइप का पदार्थ पेट में पाया गया, जिसका जिक्र पी एम रिपोर्ट में किया ही नहीं गया। वहीं इसके अलावा वकील ने बताया कि आकांक्षा दुबे का म्यूकस में ब्रेन ऑफ स्टमक चोक पाया गया, जो कि अपने आप में हैरानी की बात है। और इस पी एम रिपोर्ट को देखने के बाद आकांक्षा के परिजनों ने और वकील ने पुलिस की थ्योरी को पूरी तरह धत्ता बता दिया और कहा कि ये साफ तौर पर मर्डर है, सुसाइड नहीं है।
आकांक्षा के वकील का कहना है कि ये पी एम रिपोर्ट पूरी तरह फर्जी है, क्योंकि अब आकांक्षा दुबे का अंतिम संस्कार हो चुका है, दोबारा सैंपल लिए नहीं जा सकते। तो ऐसे में फर्जी पी एम रिपोर्ट बनाकर केस को सिर्फ और सिर्फ आरोपियों के इशारों पर चलाया जा रहा है। आरोपियों से मिली भगत कर पुलिस कोर्ट में इस पी एम रिपोर्ट को दिखाकर साबित करना चाहती है कि आकांक्षा ने खुद को मारा था, मगर हम ऐसा होने नहीं देंगे, क्योंकि ये पी एम रिपोर्ट फेक है और अधूरी है। हम भी कोर्ट में साबित कर देंगे कि ये पी एम रिपोर्ट फर्जी है, क्योंकि मैंने पूरे सैंपल्स को देखा था। जब पी एम हो रहा था तो मैं वहीं मौजूद था, मैंने अपनी आंखों से बहुत कुछ देखा है। मैं शुरू से पूछ रहा हूं कि उस भूरे लिक्विड का सैंपल लिया गया था या नहीं। तब डॉक्टर्स ने मुझसे कहा था कि हाँ, सैंपल लिया गया है, और अगर सैंपल लिया गया था तो उसका पी एम रिपोर्ट में जिक्र क्यों नहीं है। वकील ने कहा कि पी एम रिपोर्ट में आकांक्षा की कलाइयों को लेकर भी कुछ नहीं लिखा गया है, जबकि सबने देखा था कि आकांक्षा के दोनों हाथ की कलाइयां सामान्य नहीं थी, चोट के निशान साफ दिख रहे थे, मगर रिपोर्ट में इसका जिक्र नहीं है। वकील का कहना है कि मैंने कई मेडिकल एक्सपर्ट से इस बारे में बात की है, हर किसी ने ब्राउन लिक्विड पर सवाल खड़े किए हैं। इसके अलावा medical experts brain of stomach के चोक होने को लेकर भी हैरानी जता रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ऐसा सुसाइड के केस में बिल्कुल नहीं होता। वकील की माने तो मेडिकल एक्सपर्ट्स के अनुसार किसी कोवर्सिव मटेरियल की वजह से पूरा कंजेक्शन स्टमक के म्यूकस में ब्रेन में हो सकता है और ब्राउन लिक्विड की जांच की जाना जरूरी है। पता लगना चाहिए कि आखिर भूरे रंग का पदार्थ क्या था। अगर पेट में शराब और खाना नहीं था, सिर्फ भूरा पदार्थ मिला है, तो इसका मतलब है कि आकांक्षा के साथ कुछ तो ऐसा हुआ है जो कि संदिग्ध है। वकील के साथ ही आकांक्षा दुबे की मां मधु दुबे ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि आकांक्षा आखिरी रात जिस पार्टी में गई थी वहां अगर उसने शराब पी थी तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इसका जिक्र क्यों नहीं है। एक्ट्रेस के पेट में ना खाना मिला ना ही अल्कोहल, इवन ब्रीदिंग में भी अल्कोहल नहीं मिली, तो पहले पुलिस और होटल वाले क्यों आकांक्षा को नशे में बताकर उसे बदनाम करते रहे, क्यों फेक थ्योरी बनाते रहे? क्या वो शुरुआत में ही इस केस को बंद कर देना चाहते थे? मां मधु दुबे का कहना है कि अगर आकांक्षा ने शराब पी होती, वो नशे में थी, तो फिर पी एम रिपोर्ट में इसके बारे में क्यों नहीं लिखा? मेरी बेटी को पहले इन सब ने मिलकर मार दिया और अब मारने के बाद उसे बदनाम कर रहे हैं, मगर मैं चट्टान की तरह डटी हूँ अपनी बेटी के इंसाफ के लिए। अब वकील पूरी तरह से पी एम रिपोर्ट को फर्जी और फेक कह रहे हैं। अब ये बात साफ हो गई है कि आकांक्षा ने ना तो शराब पी थी और ना ही वो नशे में थी, तो पुलिस और होटल वालों की पहली थ्योरी तो पूरी तरह फेल हो गई है कि आकांक्षा नशे में होटल पहुंची थी। अब मेन बात है कलाइयों में चोट और ब्राउन लिक्विड को लेकर, जिसका जिक्र भी पी एम रिपोर्ट में नहीं है, जबकि वकील का कहना है कि उन्होंने पी एम के दौरान खुद डॉक्टर से ब्राउन लिक्विड को लेकर बात की थी और रिपोर्ट में उसका जिक्र क्यों नहीं है, ये बड़ा सवाल है। तो आपको क्या लगता है, क्या हो सकता है वो बीस एम एल भूरा पदार्थ, क्या हो सकता है? न शराब थी न खाना, सिर्फ ब्राउन लिक्विड था, वो क्या था? इसकी जांच होनी चाहिए या नहीं? आप भी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को भी शेयर करें।